conscious mind और subconscious mind हमारे दिमाग के दो सबसे powerful हिस्से है conscious mind वो जिससे हम सोचते हैं सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक हमारी सारी activity conscious mind से कंट्रोल होती है हम जिससे सोचते है कि क्या सही है क्या गलत है और जो हमारा subconscious mind है वो कभी सोता नहीं है 24 गंटे वो जाकता रहता है आपके शरीर के सबसे important parts को वो कंट्रोल करता है वही आपको रात में सपने भी दिखाता है subconscious mind के अंदर एक ऐसी छूपी हुई शक्ती होती है जो आपके जीवन में miracle ला सकती है जिसके पास आपके हर सवाल का बिल्कुल सही सही जवाब होता है जब आपने अपनी subconscious mind की शक्ती को कंट्रोल करना सीख लिया तो आप जीवन में हर वो चीज पा सकते हैं जिसे आप पाना चाहते हैं लेकिन उसके लिए ये समझना होगा कि subconscious mind काम कैसे करता है इसको इस तरह से देख सकते हैं कि आपका conscious mind एक माली की तरह है और subconscious mind एक खुबसूरत garden की तरह जिस तरह के बीज आप उसमें लगाएंगे वैसे ही उसमें पौधे निकल कराएंगे काटे लगाएंगे तो काटे ही आएंगे वैसे ही जो आप negative thoughts अपने अंदर लाएंगे तो subconscious mind उसे सच कर देगा जैसे अगर आपने सोचा कि आज का दिन मेरे लिए अच्छा नहीं है या आज की दिन कुछ बुरा होने वाला है तो आपके साथ हर वो चीज होगी जो बुरी से बुरी होगी क्योंकि हम जैसा सोचते है हम वैसे ही बनते है एक और तरीका है अपने subconscious mind को कंट्रोल करने का वो है imagination आपको बस वो सोचना है जो आप पाना चाहते है imagination बहुत असान तरीका होता है आपके subconscious तक अपनी बात पहुचाने का जैसे कि अगर आपको कोई कार खरीदने है तो आप imagine कर सकते है कि आप उस कार के शोरूम में गए हुए है उसकी टेस्ट ट्राइव ले रहे है फील कीजे उस कार को खरीद कर आप ड्राइव करते हुए घर लेके आ रहे है उसको इस तरह से imagine कीजे कि यह आपके साथ अभी हो रहा है उसके बाद आपका subconscious mind उसे reality बना देगा इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे उम्मीद है आपको यह समझ आ गया होगा कि subconscious mind किस तरह से काम करता है